हेलो दोस्तों, रश्मी की दुनिया में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपको वेस्ट पिंगॉल में हुगली नदी के किनारे स्थित रक्षिनेश्वर काली जी मंदिर के बारे में कुछ इंट्रस्टिंग इंफर्मेशन बताने वाले हैं। इस मंदिर का निर्माण सन 1855 में रानी रश्मोनी ने करवाया था। रानी रश्मोनी was a philanthropist and a devotee of मा काली। ये मंदिर मा काली के भटवा तारणी अफ़तार को समर्पित है। मंदिर परिसर में एक अनोटी वास्तुकला है विच इंफ्लूएंस बाए बोथ हिंदू एन गौथिक स्टाइल्स। दक्षिनेश्वर मंदिर में स्थापित मा काली की मूर्ती को स्वेंबू माना जाता है। मुख्य मंदिर पारंपरिक नवरत समरचना में निर्मित है जिसमें नौशिकर है जो देवी दुर्गा के नौ रूपों का प्रतीक है। गर्ब ग्रह में देवी काली की मूर्ती स्थापित है जिसे क्रोधित रूप में दर्शाया गया है। जो भगवाल शिफ पर खड़ी हैं मुख्य मंदिर के चारो ओर विभिन देवताओं को समरपित कई छोटे मंदिर हैं जो मंदिर के शांती पोड़ वाता वरण में योगदान करते हैं। मंदिर की जटिल नकाशियों और भीती चित्रों में विभिन पौरानिक द्रिशियों और कहानियों का चित्रण हैं जो मंदिर की कलात्मक भव्यता को बढ़ाते हैं। राणी राश्मोनी's vision was to create a spiritual place for devotees and the temple soon became a significant pilgrimage site। इस मंदिर को श्री राम क्रिश्न परमहंस के साथ जोड़े जाने की कारण भी प्रसिद्धी मिली जो कुछ समय तक मंदिर के पुजारी रहे और उन्होंने वहां गेहन अध्यात्मिक अनुभव भी किया था। मा काली की मूर्ती का रूप अत्यंत शक्ति शाली और भयावे हैं। उनकी काली तवचा और आखों में शक्ति का अध्भुत अनुभव होता है जो भक्तों को आकरशित करती है। कई मूर्ती मा काली की अन्य मूर्तियों से भिन्न है क्योंकि इसमें मा के हातों में खंडित सिर और खंडित अंग होते हैं जो उनकी शक्ति का प्रतीक हैं कई भगतों ने मा की मूर्ती के सामने ध्यान करते समय अद्भुत अध्यात्मे का नुभव साजा किये हैं, जिन में दिव विद्रिष्टी और आशिरवात की प्राप्ती शामिल है। मंदिर परिसर में 12 छोटे शिव मंदिर हैं, जिनका अपना महत्व है। आप सब को ये वीडियो कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और ऐसी ही और इंट्रस्टिं इंफिर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल रश्मी की दुनिया को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। और तक ये अज़ति दूरी और था विडियो के वीडियो के लिए खाच विडियो के लिए हमारे जरूर है।